नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। आज की वीडियो शुरू करने के पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ। जो लोग ज़िंदगी की रोशनी में सिर्फ किताबों के वजह से जुड़ना चाहते हैं, मतलब जिनको किताबें चाहिए और इस वजह से वो जुड़ना चाहते हैं, तो ऐसे लोगों को मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आप व्हाट्सएप पर मुझे कहना कि जो मैं किताबें भेजता हूँ उसकी लिस्ट भेजने को कहना। बाद में मैं आपको लिस्ट भेजता हूँ जो इंग्लिश में अवेलेबल है और जो हिंदी में अवेलेबल है उनकी, और वो लिस्ट पढ़ने के बाद अगर आपको ठीक लगे तो ही आप संस्था से जुड़ना। एक तो मैं किताबें ही नहीं देता, मैं ऑडियो बुक्स भी दे रहा हूँ, पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियो दे रहा हूँ और मेडिटेशन की भी, सिर्फ किताबें नहीं देता। लेकिन फिर भी मतलब आपके मन में सिर्फ किताबों के लिए जो जुड़ना चाहते हैं उनको तो मैं सारी चीज़ें भेज ही दूँगा। लेकिन कैसा है, सिर्फ जिनको मतलब जिनकी प्रायोरिटी किताबें हैं, जिनको किताबें चाहिए पीडीएफ की, तो ऐसे लोग मुझे व्हाट्सएप पर आप भेजना कि मैसेज करना कि किताबों की आप लिस्ट भेजना जो मैं भेजता हूँ, तब मैं उनको लिस्ट भेज दूँगा। तब आप अच्छे से लिस्ट पढ़ना और उसके बाद डिसाइड करना कि आपको संस्था से जुड़ना है कि नहीं। मैं ये क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि मतलब जो हिंदी में है उसका मैंने अलग सेशन बनाया और इंग्लिश का अलग है। ऐसा नहीं है कि मैं मिक्स टाइप की देता हूँ, जो भी है मैं कह के दे रहा हूँ ऐसे। तो आप ज़रूर मतलब जो जुड़ना चाहते हैं किताबों की वजह से, बाकी पीएलआर के ऑडियो या फिर और भी किसी चीज़ के लिए ऑडियो बुक्स या फिर मेडिटेशन के ऑडियो के लिए जो जुड़ते हैं उन तक उनका तो इतना ये नहीं, लेकिन जो पीडीएफ के लिए सिर्फ मतलब उनको किताबें चाहिए इसलिए जो जुड़ रहे, तो वो ऐसा मैसेज करे, उसके बाद मैं उनको मैसेज भेजता हूँ, आप अच्छे से उसको देखना, चाहे तो एक दिन मतलब लेना, अच्छे से सोचना और उसके बाद आप जुड़े तो भी सच में कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये वन टाइम मतलब एक ही बार फीस भरनी है जो भी संस्था के लिए, संस्था से जुड़ने के लिए रखी है पाँच सौ रुपये की, वो एक ही बार भरनी है। बाद में अगर कभी बाई चांस डिलीट भी अगर आपका कुछ डेटा होता है तो वो भी आपको फिर से भेजा जाएगा। तो ये मुझे आपको कहना था। आज की जो कहानी है दोस्तों, वो एक सच्ची कहानी है। ये रेलेना नाम की एक लड़की की कहानी है। वो अपने कार से एक बार जा रही थी, लेकिन मतलब उस वक्त उसका मतलब ऐसा जहाँ उस वक्त दोस्तों मतलब इस तरीके से बारिश हो रही थी कि इसका मतलब बाद में अपने कार, कार पर कंट्रोल नहीं हो पाया और बाद में उसकी कार एक जगह पे जाकर पेड़ पर टकरा गई। उसका कार से मतलब बहुत बड़ा एक्सीडेंट हो गया था। रेले ने हमसे ये कहती है कि उस एक्सीडेंट के बाद उसको पता ही नहीं चला कि आखिर उसके साथ क्या हुआ, और जब वो होश में आ गई तब उसने अपने आप को एक अलग ही दुनिया में पाया। रेले ने हमसे ये कहती है कि उस दुनिया में मतलब वो कह रही थी कि वहाँ पर इतनी पॉजिटिविटी थी या वहाँ पर मतलब इतना कुछ ऐसा लेने जैसा था, मतलब जैसे वो कहते हैं कि हम एक नई जगह पर जाए और वहाँ पर कुछ सब कुछ हमें अलग दिखाई दे तो हमें जैसे लगेगा कि उस जगह के बारे में मैं और भी कुछ जानने की कोशिश करूँ, तो उसके साथ भी वैसा ही हुआ। बाद में रेले ने हमसे ये कहती है कि उसने अपने सामने एक पवित्र आत्मा को देखा। मतलब वो रेले ने ये कहती है कि कहीं ना कहीं वो जो मतलब जो विश्व की निर्मित है वो उस शक्ति से हो गई थी या फिर उस पवित्र आत्मा से हो गई थी, ऐसे लग रहा था, क्योंकि वो कहीं ना कहीं सब में अटैच थी। जैसे भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण जी ने कहा है कि सभी आत्माओं में मैं हूँ और मेरे, मेरे में सभी आत्माएँ या फिर सभी प्राणियाँ तुम्हें नज़र आएंगे, तो उसी तरीके से उसको कहीं ना कहीं वो भाव दिख रहे थे उस पवित्र आत्मा में। बाद में रेले ने हमसे यह कहती है कि उस आत्मा ने उसको यह कहा कि तुम्हारे अंदर बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिविटी आने की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है, इसलिए तुम ज़्यादा कुछ मत करो, तुम इस जगह में थोड़ा सा घूमने की कोशिश करो। रेले ने यह कहते हैं कि मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा था वहाँ पर घूमना, और वो थोड़ा सा घूमी और घूमने के बाद और भी उसको चीज़ें पता चली।
जैसे कि वहाँ पर जो फल थे वो बहुत ही सुंदर सुंदर फल थे, उस फल में बहुत ही ज़्यादा ऊर्जा भरी थी। वो ऐसे फल थे जहाँ पर मतलब हम थकने के बाद जैसे हम मतलब हमें कोई मतलब कोई एनर्जी ड्रिंक या फिर कोई ग्लूकॉन डी जैसा कुछ हमें मतलब पीने के बाद मतलब जितना अच्छा लगता है या फिर एनर्जी आ जाती है कि हाँ मैं अभी कुछ काम कर सकता हूँ, तो वैसे उस फल में बहुत ही सुंदर सुंदर रस था जिसमें बहुत ही अच्छी ऊर्जा थी। बाद में रेले ने हमसे यह कहती है कि वहाँ पर सुंदर इतने फूल भी थे, जैसे मतलब उस फूल की जो सुंदरता थी दोस्तों वो हम मतलब सोच भी नहीं सकते, इतनी सुंदर थी। और वहाँ पर मतलब ऐसे जैसे हम मैं वहाँ पर ही हमेशा मतलब बैठा रहूँ, मैं मतलब एक पल के लिए भी बोर नहीं होऊँगा, वैसा वो सुंदरता थी वहाँ पर। बाद में रेले ने हमसे यह कहती है कि उसने मतलब बहुत ही अच्छे घूमा, वहाँ पर एक सुंदर सरोवर भी था जहाँ का जो पानी था वो इतना शुद्ध था कि हम मतलब सोच भी नहीं सकते। वहाँ पर इतनी सुंदरता थी, जैसे मतलब बोलते हैं ना कि जो सात्विकता मतलब इंसान के अंदर जो सच्चापन होता है उसको कभी कभी हम कीमत नहीं देते, लेकिन ऐसे सच्चेपन को मतलब भगवान अगर कीमत देगा तो जितना सुंदर मतलब रूप उसका हमें दिखेगा उतना सुंदर रूप वहाँ पर हमें दिख रहा था इन सारी चीज़ों में, ऐसे रेलेने ने कहा है। बाद में उस पवित्र आत्मा के पास रेलेने आई और उसने कहा कि मैं आज बहुत खुश हुई, मुझे पता ही नहीं था पृथ्वी में मतलब जिस तरीके से हम ज़िंदगी जीते ऐसी भी कोई एक जगह होगी, उसके बारे में उसको पता ही नहीं भी नहीं था, लेकिन आज उसको पता चला कि मतलब जिस तरीके से सच्चाई या फिर अच्छाई इसकी क्या कीमत हो सकती है। तब उस पवित्र आत्मा ने उसको ये कहा कि तुम मतलब अभी जो तुमने देखा है वो थोड़ा सा ही उसका एक अंश है, अभी तुम सारी चीज़ें नहीं देख पाई हो, लेकिन तुम्हें अपने जीवन में बहुत ही अच्छे से आगे बढ़ने की कोशिश करनी होगी। रेलेने ने बाद में ये कहा कि उस आत्मा ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि रेले ने अपने जीवन में एक बहुत ही अच्छी आत्मा नहीं थी, वो एक बहुत ही मतलब एक थोड़ी सी स्वार्थी टाइप की लड़की थी, एक इंसान थी। वो ये कह रही थी मैं हमेशा अपने ही बारे में सोचती थी कि मेरा अच्छा होना चाहिए, मुझे कम मार्क्स मिले और मेरे किसी दोस्त को अच्छे मार्क्स मिले तो मैं उससे जलती थी। तो इस तरीके से उसने अपनी ज़िंदगी जी थी, अपनी पूरी ज़िंदगी, लेकिन आज उसको मतलब सच्चेपन या फिर अच्छेपन की मतलब सच्ची जो कीमत है वो पता चल रही थी। बाद में रेले ने हमसे ये कहती है कि उस पवित्र आत्मा ने उसको ये कहा कि तुम्हारा अब तक मतलब पृथ्वी का जो वक्त है वो पूरे तरीके से समाप्त नहीं हुआ है, तुम्हें फिर से पृथ्वी पर जाना होगा, लेकिन मैंने जो भी सिखाने की तुम्हें कोशिश की है उस तरीके से तुम अगर आगे बढ़ोगी तो तुम्हारा जो विकास है वो बहुत ही अच्छे से हो जाएगा। तो रेले ने कहा कि हाँ जैसे आपने कहा है वैसे ही मैं अपने जीवन में ज़रूर आगे बढ़ूंगी। और इसके बाद रेले ने हमसे ये कहती है कि मैं पृथ्वी पर आ गई और पृथ्वी पर उसको मतलब स्ट्रेचर से लेकर जा रहे थे अस्पताल। बाद में बहुत दिन उसको अस्पताल में रुकना पड़ा और रेले ने मतलब जब ठीक होकर घर पे आई तब रेले ने यह कहती है कि यहाँ से जाने के बाद जो मतलब लड़की बाहर गई थी वो पूरी तरीके से अलग थी और आज जो जो ठीक होने के बाद मैं अब अपने घर पे जा रही हूँ वो मैं पूरी तरीके से अलग थी, क्योंकि अब मुझे वो कह रही थी जैसे मैं छोटी छोटी चीज़ों के मतलब हव्यास करती थी, ये मुझे चाहिए वो मुझे चाहिए, वो ज़रा भी मेरे मन में नहीं था। आज मैं अपनी मतलब प्यारी से प्यारी चीज़ भी आराम से किसी को भी दे देती हूँ और मुझे आज बहुत ही खुशी मिलती है दूसरों को मतलब पहले मुझे जो मुझे मिलने के बाद चीज़ कोई भी चीज़ मुझे चाहिए तो वो मुझे मिलने के बाद जितनी खुशी नहीं मिलती थी, आज वो मेरे मतलब मुझसे मैं किसी को कुछ कोई चीज़ दूँ तो उससे मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलती है। रेले ने ये कहती है कि वो जितना हो सके आज दुनिया के लिए कुछ करने की कोशिश करती है। रेलेने को जब छुट्टी होती है तब वो कैंसर अस्पताल में मतलब जाती है और वहाँ के जो पेशेंट है उनके मन में कुछ अच्छाई भरने की कोशिश करती है। जैसे मतलब यही दुनिया असली की दुनिया नहीं है, इसके परे भी एक सुंदर दुनिया है जहाँ पर आपके मन में अगर सच्चाई होगी तो वहाँ पर आपको बहुत ही अच्छी ज़िंदगी मिल सकती है। वहाँ पर आपकी सुरक्षा करने के लिए बड़ी बड़ी आत्माएँ होंगे, वो तुम्हें मार्गदर्शन करेंगे। तो इस तरीके से आज वो लोगों के भी मन में मतलब बहुत ही अच्छा विचार डाल रही है। आज ये मतलब रेलेना ये कहती है कि मैं पूरी तरीके से उस पल के बाद बदल गई हूँ, जैसे मैं आज बहुत ही ज़्यादा आध्यात्मिक बन चुकी हूँ। जितना हो सके मैं आज इंसान के मन में ही कहीं ना कहीं भगवान देखने की कोशिश करती हूँ और मुझे कभी भी किसी को दुख दर्द नहीं देना है जीवन में। मुझे जैसे मतलब ज़िंदगी मिली है मैं उसको और भी खूबसूरत बनाने की हमेशा कोशिश करूँगी। सिर्फ खुद की ही ज़िंदगी नहीं बल्कि मैं औरों को भी जितना हो सके खुश देखने की मतलब उनके लिए कुछ करने की कोशिश करूँगी। तो इस तरीके से आज वो अपनी ज़िंदगी जी रही है। कहीं ना कहीं रेलेना का ये जो कहानी है वो मुझे मतलब बहुत बड़ी सीख देने वाली लगती है, क्योंकि मतलब वो एक अच्छी भी लड़की नहीं थी, वो एक ठीक ठाक ज़िंदगी जी रही थी और उसमें भी वो अपने स्वार्थ के बारे में सोचती थी, लेकिन एक पल ने मतलब उसकी पूरी ज़िंदगी बदल डाली और वो कहीं ना कहीं आज बहुत मतलब पवित्र काम कर रही है। सच में इसके वजह से वो उसके आत्मा का भी बहुत अच्छा उद्धार हो सकता है। तो हमारे भी जीवन में दोस्तों इस तरीके से अगर हम आगे बढ़े, जहाँ पर मुझे क्या मिल रहा है इसके लिए जीना, उससे अच्छा है कि हम दूसरों को क्या दे सके, जितना हो सके कितने लोगों के मतलब गालों पे हम हंसी ला सके। तो इस तरीके से मतलब हमें अपने जीवन में आगे बढ़ना होगा दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगली वीडियो में किसी नए विषय को लेकर मिलेंगे। तब तक आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं और उन्हें पाँच मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी और इसके साथ साथ उन्हें पीडीएफ किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है, जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं और दस ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।